Dengue की बात कर ली हमने, monsoon fever की बात कर ली, लेकिन monsoon में और भी किन खतरनाक बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है डॉक्टर, उनसे कैसे बचना है, इसके बारे में अगर आप बताएं।
सो, देखिए, monsoon में बेसिकली जो और ख़तरे बढ़ते हैं वो जनरली बढ़ते हैं water and food borne diseases की। तो अगर हम water and food borne diseases में लें तो सबसे पहले एग्जांपल है एक्यूट गैस्ट्रोएंटराइटिस, जिसे हम बोलते हैं डायरिया, ठीक है ना जी। अब डायरिया जो होता है जनरली वायरल डायरिया हो सकता है, बैक्टीरियल डायरिया हो सकता है या अमीबिक डायरिया हो सकता है। monsoon सीजन में जनरली बैक्टीरियल डायरिया होते हैं, जिस जिसका रीज़न होता है फूड एंड वाटर कंटेमिनेशन। अब सेकंड चीज़ क्या होती है कि जो हमारे जो फूड होता है, प्रोडक्ट्स होता है, कई बार हम बाहर से खाते हैं, उस फूड प्रोडक्ट का प्रॉपर स्टोरेज नहीं होता। सेम फूड कई बार रीहीट करके दोबारा दिया जाता है, फूड की कोल्ड चेन नहीं मेंटेन करी जाती। तो इससे क्या होता है, जो फूड होता है उसके अंदर बैक्टीरियल ग्रोथ होती रहती है। तो जब हम वो फूड खाते हैं तो हमें बैक्टीरिया हमारे गट में जाते हैं और हमारे को लूज मोशन करते हैं, जिससे कि commonest cause of acute gastroenteritis हमारे पास जो पेशेंट आते हैं वो बैक्टीरियल डायरिया के होते हैं। अब जब हम बैक्टीरियल डायरिया की बात करते हैं तो इसी में एक थोड़ा सा और हायर फॉर्म का बैक्टीरिया होता है जिसको विब्रियो कॉलरी बोलते हैं, है ना, जिसको हम कॉमन टर्म में बोलते हैं कॉलरा। तो कॉलरा भी इस सीज़न में बहुत होता है। अब कॉलरा और नॉर्मल गैस्ट्रोएंटराइटिस में डिफरेंशिएटिंग फीचर क्या होता है कि कॉलरा के अंदर प्रोफ्यूज डायरिया होता है, मतलब constantly every half an hour, every twenty minutes बिल्कुल वाटरी स्टूल होता रहता है, पेन एब्डोमेन होता है, वाटरी स्टूल बिल्कुल पानी की तरह, ठीक है, और ये बिना दवाई के ठीक भी नहीं होता। तो ये एक हॉलमार्क होता है कॉलरा का। तो अगेन जब कॉलरा होता है तो इसको टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। आप स्टूल टेस्ट कराइए, उसमें विब्रियो कॉलरा की जो मोटिलिटी होती है वो मिल जाती है। इसका एक बड़ा स्पेसिफिक ट्रीटमेंट होता है विब्रियो कॉलरा का, अगर आप वो दवाई लेंगे तो विब्रियो कॉलरा ठीक हो जाता है। तो ये तो हो गई हमारी कॉमन गैस्ट्रोएंटराइटिस। सेकंड जो water and food borne disease है जो अगेन इस सीजन में बहुत होती है, जिसको हम एंट्रिक फीवर या लेमैन उसको टाइफाइड फीवर के नाम से जानता है। सो टाइफाइड फीवर या एंट्रिक फीवर हमें मालूम है ये एक बैक्टीरिया होता है साल्मोनेला। तो साल्मोनेला टाइफी होता है, पैराटाइफी ए एंड बी होता है। ये सारे again water and food borne होते हैं। सो अगेन मैकेनिज्म मैंने आपको बताया। जब अब ये जो वायरल, ये जो साल्मोनेला फीवर्स होते हैं, ये जब आप बैक्टीरिया आपके अंदर जाता है तो ये आपका गट में जाता है, इंटेस्टीन के अंदर। वहाँ पे ये बैक्टीरिया और जाके फिर गॉल ब्लैडर में जाता है, जहाँ पे इसकी ग्रोथ होती है, तो ये फिर एक फीवर प्रोड्यूस करता है। अब टाइफाइड फीवर में क्या होता है, जनरली जो फीवर आता है वो 101, 102 हाई ग्रेड फीवर होता है, कॉन्टिन्यूस फीवर होता है, पैरासीटामोल खाने से कम हो जाता है। टाइफाइड फीवर की duration almost seven to ten days है। अगेन इसमें एक जो सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन लोगों के माइंड में है, बहुत सारे डॉक्टर्स भी उसमें कंफ्यूज रहते हैं कि हमें टेस्ट क्या करना चाहिए टाइफाइड के लिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट जो होता है वो होता है ब्लड कल्चर।
किसी भी टाइफाइड के पेशेंट में अगर सस्पेक्ट करो विदाउट टेकिंग दी एंटीबायोटिक, पहले आप ब्लड कल्चर कराइए, क्योंकि अगर आपने एंटीबायोटिक खा लिया तो ब्लड कल्चर फॉल्स नेगेटिव आने के चांसेस हैं। तो इसलिए ब्लड कल्चर को टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप टाइफाइड पॉजिटिव आ जाता है तो इसका अगेन स्पेसिफिक ट्रीटमेंट है। कुछ लोगों को ओरल मेडिसिन नहीं सूट करती क्योंकि वो उनके पेट में दर्द होता है, नोजिया वॉमिटिंग होता है, वो उसको नहीं इनटेक कर पाते, तो उस केस में इंट्रावीनस देना पड़ता है पेशेंट को एडमिट करा के। नहीं तो इसकी बहुत सारी ओरल दवाइयाँ हैं, 90% लोग उससे ठीक हो जाते हैं। थर्ड जो water and food borne disease है, जो कि वायरस है, जिसको हम बोलते हैं जॉन्डिस या वायरल हेपेटाइटिस। अब वायरल हेपेटाइटिस जो वाटर एंड फूड बॉर्न है वो दो होती हैं, viral hepatitis A and viral hepatitis E. अब दोनों का मैकेनिज्म सेम है, इसमें सिर्फ एक डिफरेंशिएटिंग फीचर होता है कि इसमें पेशेंट को फीवर के साथ नोजिया वॉमिटिंग प्रोफ्यूज होता है और धीरे धीरे आप दो तीन दिन बाद देखेंगे कि आपकी आईज में येलोइश डिस्कलरेशन आना शुरू हो गया, यूरिन भी आपका येलो कलर का आता है। तो अगर आपको येलोनेस आनी स्टार्ट हो गए, नोजिया वॉमिटिंग हमेशा कांस्टेंट बना रहे, तो हमेशा ध्यान जाना चाहिए कि क्या हमें वायरल हेपेटाइटिस तो नहीं हो गई, क्योंकि वायरल हेपेटाइटिस ए जो है वो थ्री वीक्स की इलनेस है, वायरल हेपेटाइटिस ई जो है वो सिक्स वीक्स की इलनेस है। और ये अगेन जैसे कि वायरल है, इनका इलाज सिर्फ सिम्टोमेटिक होता है, धीरे धीरे ग्रेजुअली ये इम्प्रूव हो जाती है। और दोनों को टेस्ट करने के लिए ब्लड के अंदर हेपेटाइटिस ए का आईजीएम और हेपेटाइटिस ई का आईजीएम कर सकते हैं, जो कि डे थ्री और फाइव में पॉजिटिव आना स्टार्ट हो जाता है।